चुनाव की छुट्टी का मतलब है कि मेरी और मेरे परिवार की पिकनिक, ना कि वोट देना। अन्य लोग वोट देने जा रहे हैं, इसलिए मेरे न जाने से क्या फ़र्क पड़ेगा? हम अभी एक राजशाही मानसिकता में हैं। हमें लगता है कि चुना गया व्यक्ति राजा या सम्राट है।
अधिकांश चुनावों में 50 प्रतिशत से कम मतदान होते हैं। इस आंकड़े को देखते हुए हम देश के नागरिकों की राजनीति और सरकार के कामकाज में रुचि कैसे पैदा कर सकते हैं?
देखिए, बात राजनीति की नहीं है। लोगों को देश और जनता के बारे में पर्याप्त चिंता नहीं है। बहुत से लोग इस बारे में चिंता नहीं करते। हम अब तक उसी मानसिकता में हैं। हमारे परिवार से हमारा जुड़ाव, हमारी परिवार और समुदाय के आधार पर बनाई गई पहचान इतनी मज़बूत है कि अगर मैं और मेरा परिवार ठीक है तो मुझे देश की कोई परवाह नहीं है। चुनाव की छुट्टी का मतलब है कि मेरी और मेरे परिवार की पिकनिक, ना कि वोट देना। कतार में कौन खड़ा होगा? हम पिकनिक या सिनेमा जाएँगे, हम कुछ और करेंगे। क्योंकि परिवार के आधार पर बनी पहचान राष्ट्रीय पहचान से बहुत बड़ी है। और इसलिए वो सोचते हैं, अरे दूसरे लोग वोट देंगे। उनकी सोच यही है, अन्य लोग वोट देने जा रहे हैं इसलिए मेरे न जाने से क्या फ़र्क पड़ेगा। एक सुंदर कहानी है जिसे मार्क ट्वेन सुनाना पसंद करते थे। एक समय था जब लोगों का मानना था कि चंद्रमा पर लोग हैं। मेरा मतलब अपोलो से पहले अमेरिका में लोगों का मानना था कि चंद्रमा पे लोग रहते हैं। फिर उन्हें एक अनोखा आइडिया आया। उन्होंने सोचा कि एक विशेष क्षण में हम सभी अपनी छतों पर खड़े हो जाएँ और एक शब्द को एक स्वर में एक साथ चिल्लाएँ। जिस शब्द को हम चिल्लाएँ वो है हु। फिर देखते हैं कि वे क्या कहते हैं। क्या हम यहाँ ये कोशिश करें? मैं एक दो तीन कहूँगा, क्या आप सभी हु चिल्ला सकते हैं जितना ज़ोर से आप बोल सकें ताकि पूरा हैदराबाद सुने? एक दो तीन। देखिए, आप सब कितने अद्भुत हो गए हैं। लेकिन वो दिन आया, हर कोई उस दिन छत पर खड़ा था और मुझे तभी एक बहुत ही कलात्मक विचार आया। मैंने सोचा कि ये कितना दुर्लभ पल है, ये सभी लोग एक शब्द चिल्लाने जा रहे हैं और मुझे पता है कि मेरी आवाज बहुत धीमी है। क्या होगा अगर मैं ना बोलूं? और मैं उस अद्भुत पल में सबको हु बोलते हुए सुनना चाहता था। और फिर वो क्षण आया और ये संपूर्ण मौन में गुजर गया।
A day may come.
हो सकता है किसी चुनाव के दिन सिर्फ वे लोग जाएँ जो राजनीतिक दलों द्वारा पैसे देकर या उकसाकर बुलाए जाते हैं। ये जीने का एक गैर जिम्मेदाराना तरीका है। देखिए, तमिल भाषा में लोकतंत्र के लिए एक शब्द है, जननायकम।
What this means is, people are the leaders.
इसका मतलब है कि लोग ही नेता हैं, पर अब तक हमारे लोग ये नहीं समझ पाए हैं कि हम ही इस देश के नेता हैं। हम अभी एक राजशाही मानसिकता में हैं। हमें लगता है कि चुना गया व्यक्ति राजा या सम्राट है। तो ये शिक्षा की कमी है, जानकारी की कमी है, देश के आधार पर पहचान और हम बनाएँगे इस देश को कि मजबूत भावना नहीं है, कोई और देश को चलाएगा। आज भी अंग्रेजी राज वाली आदत है, हमें लगता है कोई और देश को चला रहा है। हम समझ नहीं रहे कि ये हमारा देश है, हमें इसे वो बनाना होगा जो हम चाहते हैं। अभी हमारा देश ऐसा है कि अगर डोनाल्ड ट्रंप सभी भारतीयों के लिए वीजा दे दे तो 60 प्रतिशत आबादी महासागर में तैरकर अमेरिका पहुँच जाएगी। ये सही नहीं है। सभी दूर जाना चाहते हैं। इसका मतलब हमने ऐसा देश नहीं बनाया है जहाँ लोग रहना चाहते हैं, है ना? जब सभी यहाँ आना चाहें तो इसका मतलब होगा कि हमने एक महान देश बनाया है।
But this participating in the fundamental, participating in the fundamental democratic process
इसके लिए बुनियादी लोकतांत्रिक प्रक्रिया में भाग लेना सभी के लिए जरूरी है, पर अगर आप इसे आदेश देकर जरूरी कर देते हैं तो ये बदसूरत हो जाता है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि हम ऐसी सरल चीजों पर भी बहस कर रहे हैं। हम एक देश को वोट देने के लिए भी एकजुट नहीं कर पा रहे हैं, वो भी तब जब देश संकट में हो, जब 50 प्रतिशत लोग ठीक से खा नहीं रहे हों, तो ये मेरे लिए संकट है, ये मेरे लिए सामान्य नहीं है, ये एक संकट है। जब ऐसा संकट हो तो मुझे वोट देना चाहिए या नहीं? अच्छा, यदि हम कहें मुझे कोई भी पसंद नहीं है, ये बहुत तार्किक लगता है, लेकिन यकीन मानिए आप ऐसे देश का निर्माण नहीं कर सकते। आपको चुनना ही होगा, आपके सामने जो भी खराब विकल्प हो उन्हीं में से आपको थोड़ा कम खराब विकल्प चुनना होगा। यदि आप आखिरकार इस देश को सुधारना चाहते हैं तो आप दूर से ये नहीं कह सकते कि अरे कोई भी अच्छा नहीं है, तो आप खड़े हो जाइए। देखिए, हर चाय की दुकान पर हर जगह एक बहस चल रही है, हर कॉलेज में ये चल रहा है, ओ सभी राजनेता बकवास हैं, वे चोर हैं, वो ये हैं, वो हैं। अगर हमने ये देश चोरों के हाथ में सौंप दिया है और हम यहाँ ऐसे बैठे हुए हैं और हम मतदान करने की जिम्मेदारी भी नहीं ले रहे हैं, तो हम उनसे भी ज्यादा बड़े चोर हैं, है कि नहीं? हेलो, ये जिम्मेदारी आनी चाहिए। हमने अपनी बुनियादी लोकतांत्रिक जिम्मेदारी को नहीं समझा है। जब हम इसे नहीं समझते तब हम लोकतंत्र के काबिल नहीं रहेंगे, तब कुछ और हम पर राज करेगा। ये बहुत महत्वपूर्ण है। केवल मतदान ही नहीं, ऐसे और भी तरीके हैं जिनके माध्यम से आप लोकतांत्रिक प्रक्रिया में भाग ले सकते हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण है कि छात्र भाग लें, लेकिन सड़कों पर विरोध प्रदर्शन या बसें जलाकर नहीं, बल्कि लोकतंत्र के तरीकों में भाग लें। आप सभी कानून के छात्र हैं, आपको अपने जीवन का कुछ हिस्सा देश और युवाओं को शिक्षित करने में लगाना चाहिए कि वे कौन से तरीके हैं जिनसे वे लोकतांत्रिक प्रक्रिया में भाग ले सकते हैं। ये इस देश के निर्माण के लिए बहुत बहुत महत्वपूर्ण है।
जागो मेरे देश।